नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। आज का मैटर है जनसत्ता की खबर है ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 2024 की, उसी पर आधारित है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने 18 मॉन्यूमेंट्स की एक लिस्ट जारी किया और ये कहा कि इन मॉन्यूमेंट्स को केंद्रीय संरक्षित स्मारकों की सूची से बाहर किया जा रहा है, उस लिस्ट से बाहर किया जा रहा है। असल में एएसआई का काम है राष्ट्रीय महत्व के धरोहरों को रखरखाव करना, सुरक्षित करना, लेकिन एएसआई के पास इतना अधिकार या इतने संसाधन नहीं है कि उन स्मारकों को सुरक्षित किया ही जा सके पूरी तरीके से। इसलिए कभी-कभी वो एएसआई के अंडर में रहते हुए भी ऐसे स्मारक खत्म हो जाते हैं, डिग्रेड हो जाते हैं, पता ही नहीं लगता है। तो जो स्मारक खत्म हो जाते हैं, अर्थात जो पूरी तरह से संरक्षित नहीं रह पाते हैं पब्लिक के दखलंदाजी की वजह से, कई बार जो है बाढ़ वगैरह से, पानी की वजह से, जलाशयों के कारण डूब जाते हैं, बांधों के कारण डूब जाते हैं, तेज़ी से शहरीकरण होता है तो उसके वजह से सड़क वड़क बनने में ख़त्म हो जाते हैं, विकास कार्यों में ख़त्म हो जाते हैं। तो ऐसे स्थानों की लिस्ट जारी करता है एएसआई समय समय पर। वास्तव में ये जो लिस्ट है, ये एएसआई ने, कैग ने 2013 की अपनी रिपोर्ट में पहली बार फिजिकल वेरिफिकेशन एक्सरसाइज करवाया था। कैग, कैग का मतलब controller and auditor general of India ने, ठीक है। उसने 92 स्मारक के लापता होने की बात कही थी, लेकिन एएसआई ने फिर सर्वे कराया तो कहा 92 नहीं, 92 में से 42 की पहचान हो चुकी है, 50 ऐसे स्मारक हैं जो नहीं मिल रहे हैं। उन्हीं 50 में से 18 स्मारकों की लिस्ट जारी किया है कैग ने। अब ये स्मारक हैं कौन-कौन से, इनका नाम आप सुन लीजिए तो फिर आपको बाद में कुछ चीज़ें और बताएंगे। इसमें पूरी लिस्ट है, आप देख सकते हो वेबसाइट पर। जैसे हरियाणा के भुजेसर गांव में मीनार संख्या 13, दिल्ली में बारह बारहखंबा रोड पर स्थित कब्रिस्तान, झांसी के झांसी में है एक कब्र है, रंगून का गनर है बुरकिल, इसका मकबरा बना हुआ है झांसी में। लखनऊ के गऊ घाट पर कब्रिस्तान है। तेलिया नाला उत्तर प्रदेश वाराणसी में तेलिया नाला बौद्ध खंडहर, एक निर्जन गांव का हिस्सा था, अभी नहीं समझ में आ रहा है। गाजीपुर में भारली गंगा तीर में वट वृक्ष स्थित प्राचीन स्मारक के अवशेष।
इसमें बांदा शहर का भी एक अवशेष है। बांदा शहर का बंद कब्रिस्तान एवं कटरा नाका। लखनऊ फैजाबाद रोड पर तीन, चार और पाँच मील, three, four and five मील पर स्थित मकबरे। उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर ज़िले के अहुगी में एक हज़ार ईस्वी के, वन थाउज़ेंड ईस्वी के थ्री जो है तीन छोटे छोटे लिंग मंदिर के परिधि के अवशेष। मंदिर तो हैं लेकिन उनके परिधि का अवशेष खत्म हो चुका है। वाराणसी के कोषागार में स्थित तख्ती पट कुछ होंगे, तख्ती पट मतलब तख्ती का मतलब स्लेट टाइप के बने होते हैं, पट्टिकाएँ होती हैं। अल्मोड़ा के द्वाराहाट में कुटुम्बरी क्षेत्र नालिस। जयपुर ज़िले के नगर स्थित किले के भीतर का अभिलेख। अरुणाचल प्रदेश के लखीम, नहीं, असम के लखीमपुर खीरी ज़िले का सादिया के पास का ताम्र मंदिर। हरियाणा के करनाल ज़िले का कोस मीनार। मध्य प्रदेश सतना ज़िले के बछौन किले के भीतर का शैल अभिलेख। दिल्ली के कोटला मुबारकपुर का इंचला वाली इंचलावली। लखनऊ की जहरीली रोड पर स्थित सिक्स एवं एट मील पर स्थित कब्रिस्तान। राजस्थान के कोटा ज़िले का वारन स्थित बारहवीं सदी का मंदिर। ये कुल मिलाकर के एट्टीन हमने मॉन्यूमेंट्स बताए, जिनको कि अब एएसआई ने क्या कर दिया है, केंद्रीय संरक्षित स्मारकों की सूची से हटा दिया है। असल में ये पावर दिया जाता है एएसआई को। एक एक्ट है A M A S R act, AMSR act कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है A for ancient, M for monument and A for archaeological, S for site and R for remains, act 1958। इसमें प्रावधान है कि सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी स्थान को सिक्स मंथ की नोटिस जारी करती है, पब्लिक नोटिस। अगर पब्लिक को कोई आपत्ति है तो दर्ज करा दें, अन्यथा की स्थिति में उस पर्टिकुलर मॉन्यूमेंट को इस मतलब एएसआई की सूची से हटा दिया जाएगा। तो इन मॉन्यूमेंट्स की लिस्ट को पब्लिक के लिए जारी किया गया था। कल्चरल मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय के भी वेबसाइट पर होता है, एएसआई की वेबसाइट पर भी होता है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की भी वेबसाइट पर होता है। और इनको जो है पहले छः महीने के देखा जाता है, अगर कोई इस पर ऑब्जेक्शन करता है तो तो ठीक है, और नहीं करता है तो इनको लिस्ट से हटा दिया जाता है। ये है पूरी इसकी कहानी।
साथियों, दो कुछ और इम्पॉर्टेंट बातें हैं जिनको आप लोग जान लीजिए कि एएसआई की स्थापना कब हुई थी? 1861 में। किसने किया था? अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था। वहीं इसके प्रथम डायरेक्टर जनरल भी थे और तब इसका हेडक्वार्टर कलकत्ता रहा करता था। और समझ रहे हैं, इस समय मुख्यालय इसका है जनपथ नई दिल्ली में। ये संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत, भारत सरकार के अंतर्गत जो है काम करता है। इस समय इसके वर्तमान महानिदेशक हैं यदुवीर सिंह रावत। समझ रहे हैं? इस समय ये पूरे देश में लगभग 3650 कहीं कहीं पर ये नंबर और भी मिलता है, 3693 कहीं कहीं पर ये नंबर मिलता है। तो ये संरक्षित स्मारकों की सूची है जिनको कि एएसआई संरक्षित करता है। लेकिन ये भी आप लोग जानते रहिए कि आप लोग अक्सर जब कहीं किसी पुराने स्थान पर जाते हैं, देखते हैं कि वहाँ तमाम स्ट्रक्चर्स मिले रहते हैं। कुछ लोग पत्थर पर पिनों से खुरेज देते हैं, कुछ लोग पत्थरों पर लिख देते हैं, दिल उल बना देते हैं। तो ये सब सीन आम है। तो ये हमारा भी आ, मतलब मूल कर्तव्यों में शामिल है कि हम ऐसे स्थानों का संरक्षण करें, लेकिन हम ऐसा करते नहीं हैं। लिहाजा कभी-कभी जो है, कभी-कभी तो ईंटें वगैरह भी लोग उठा ले जाते हैं। तो इसलिए ये कुछ स्थान ऐसे होते हैं जो ख़त्म हो जाते हैं धीरे-धीरे। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि बाढ़ से, बांध से, तालाब से, शहरीकरण से, विकास योजनाओं में ये सब खत्म हो जाते हैं। तो जब नहीं मिलते हैं तो उनको जो है हटा दिया जाता है इस सूची से। ठीक है, उम्मीद है कि आप लोग इसके विषय में और भी चीज़ों को तलाशेंगे और ये आपके लिए ये वीडियो हमारा ज्ञानवर्धक होगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।